हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। indianpolity में आज हम लोग कवर करेंगे कॉलेजियम सिस्टम को। आजकल बहुत चर्चा में भी है, तो इसके बारे में जानना जरूरी है। और वैसे भी ये जो सिस्टम है ये सीधा सीधा कार्यपालिका बनाम न्यायपालिका के मुद्दे से जुड़ा हुआ है, ज्यूडिशरी वर्सेस एग्जीक्यूटिव। कभी ज्यूडिशरी एग्जीक्यूटिव पे भारी होना चाहती है और कभी एग्जीक्यूटिव ज्यूडिशरी पे भारी होना चाहती है। एग्जीक्यूटिव यानी कार्यपालिका, कार्यपालिका यानी सरकार, इसको भी आप सरकार समझना, ठीक है, सरकार। इसलिए ज्यूडिशरी अपनी इंडिपेंडेंस को लेके और एग्जीक्यूटिव यानी सरकार अपने वर्चस्व को लेके, ये हमेशा से क्लैश बना रहता है इन दोनों संस्थाओं में, इन दोनों ऑर्गन्स में। ये सारी चीज़ें हमें यहाँ से समझ में आएगा। इस टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे ये कॉलेजियम सिस्टम क्या होता है, ये फंक्शन कैसे करता है, इसकी कार्यप्रणाली कैसी होती है, इसकी ज़रूरत है या फिर नहीं है, ये जो सिस्टम है इसका विकास कैसे हुआ, विकसित कैसे हुई ये प्रणाली, ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिसकी वजह से इसकी आलोचना भी की जाती है, सरकार द्वारा यहाँ पर क्या-क्या प्रयास किए गए हैं और संविधान में इससे संबंधित क्या व्यवस्था है, ये सारी चीज़ें हम लोग इस टॉपिक में कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इस सिस्टम के बारे में, ये कॉलेजियम सिस्टम क्या है। कॉलेजियम सिस्टम को आप एक तरह से एक कमेटी समझिए, ठीक है, एक समिति समझिए जिसमें पाँच मेंबर रहते हैं। ये जो पाँच लोग बैठे हैं ये Supreme Court के जज ही लोग बैठे हैं, फोर प्लस वन इसे बोलते हैं, जिसमें से एक जो है वो सी जे आई हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, और बाकी जो चार लोग हैं ये सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं। इन्हीं पाँच जजों के समूह के द्वारा, इन्हीं पाँच जजों की कमेटी के द्वारा Supreme Court या हाई कोर्ट के न्यायाधीश की नियुक्ति हो या फिर ट्रांसफ़र हो या फिर पोस्टिंग वाली बात हो या फिर एलिवेशन या प्रमोशन वाली बात हो, इन सारे मुद्दों पर काम करती है यही कमेटी, यही समिति, यही सिस्टम, यही पाँच लोगों का समूह। इतना क्लियर है? ये जो पाँच लोगों के समूह से कॉलेजियम बना, ये स्थिति 1998 से पहले नहीं थी, ये स्थिति आई है 1998 के बाद। इससे पहले जो कॉलेजियम सिस्टम में होते थे वो तीन मेंबर हुआ करते थे, टू प्लस वन हुआ करते थे, एक सी जे आई और दो सीनियर मोस्ट जज। इसको बाद में एक्सपेंड किया गया, ये हम लोग बाद में अभी सीख रहे हैं। ये सारी बातें हम लोग इस सिस्टम के विकास में पढ़ेंगे। अब यहाँ पे देखिए कॉलेजियम सिस्टम की ज़रूरत क्यों है, और फिर इसके बाद हम लोग ये भी सीखेंगे कि इसकी ज़रूरत क्यों नहीं है, या फिर इसमें क्या सुधार होना चाहिए, या फिर जजों की नियुक्ति को लेके, प्रमोशन को लेके, ट्रांसफ़र को लेके कैसा वे फॉरवर्ड होना चाहिए ताकि एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी में एक बैलेंस बना रहे। देखिए इसकी ज़रूरत क्यों है, इसके पक्ष में आप ये वाला फैक्ट जोड़ सकते हैं कि जजों की जो भी नियुक्ति हो रही है ये सीधा-सीधा संबंध रखती है जुडिशरी की इंडिपेंडेंस से, न्यायिक स्वतंत्रता से। अगर प्रैक्टिकलिटी के स्तर पर बात करें तो हर देश की एग्जीक्यूटिव या फिर हर देश की सरकार की यही मंशा रहती है कि जुडिशरी में, न्यायपालिका में वही लोग बैठे हैं जो हमारी सुने, जो सरकार की सुने। ये हमेशा से मंशा रहती है एग्जीक्यूटिव की।
लेकिन अगर ऐसा हो जाएगा तो आप सोचिए न्यायपालिका फिर डिसीजन कैसे ले पाएगी, फिर उसमें ट्रांसपेरेंसी कहाँ रह जाएगी, वो निष्पक्ष तरीके से अपना डिसीजन कैसे दे पाएगी? क्योंकि अगर सरकार के लोग ही न्यायपालिका में बैठ जाएंगे तो जो भी डिसीजन आएगा, जो भी जजमेंट आएगा, जो भी निर्णय आएगा, वो गवर्नमेंट के फेवर में ही रहेगा, वो सरकार के फेवर में ही रहेगा। और अगर ऐसा हो गया तो फिर डिसीजन कहाँ पे निष्पक्ष रहा, कहाँ पे ट्रांसपेरेंट रहा? तो आप यहाँ पे ज़रूरत के पक्ष में इस पॉइंट को डाल सकते हैं कि ये जो नियुक्ति है, इस नियुक्ति में पूरा पूरा जो हाथ होना चाहिए वो सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम सिस्टम का ही होना चाहिए। जजों की नियुक्ति में कोई भी सरकार की दखलंदाजी नहीं होना चाहिए। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जो कॉलेजियम सिस्टम है वो एक तरह से ज्यूडिशियल इंडिपेंडेंस को रिप्रेजेंट करता है, न्यायिक स्वतंत्रता को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, इतना क्लियर है। ये ज़रूरत के पक्ष में आप यहाँ पे पॉइंट ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग कॉलेजियम सिस्टम वर्क कैसे करता है, फंक्शन कैसे करता है। पहली चीज़ तो यही जान लीजिए कि संविधान में इस कॉलेजियम सिस्टम का कोई भी जिक्र नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसकी उत्पत्ति हुई है सुप्रीम कोर्ट के ही द्वारा, सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस के द्वारा इस प्रणाली का जन्म हुआ है। तो फिर संविधान में कैसे जिक्र होगा? ऑब्वियसली नहीं होगा। कॉलेजियम सिस्टम में जो पांच लोग हैं, फोर प्लस वन, चेयर कौन कर रहा है? सीजेआई करते हैं। ये बेसिक सी बात है। कॉलेजियम में ये जो पांच लोग बैठे हैं करते क्या हैं, जिस जज को अपॉइंट करना है, जिस जज का एलिवेशन करना है, प्रमोशन करना है या फिर ट्रांसफ़र करना है, ये पहले सेलेक्ट करते हैं, उनके नाम को सिलेक्ट करते हैं। ये पांच लोग आपस में चर्चा करके, कंसल्ट करके, फिर इस नाम को ये आगे फॉरवर्ड करते हैं सरकार को। सरकार को यानी किसको? प्रेसिडेंट को। अभी मैं यहाँ पे प्रेसिडेंट लिख रहा हूँ क्योंकि हम लोग क्या पढ़ते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? प्रेसिडेंट साहब करते हैं। तो यहाँ से शुरू होता है काम उनका। तो इस लिस्ट में जिनका भी नाम होता है, जिन जजों का नाम होता है या फिर जिस एडवोकेट का नाम होता है, प्रेसिडेंट साहब इस पर मोहर लगा देते हैं, इनके नाम पे मोहर लगा देते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये जो कॉलेजियम सिस्टम ने ये लिस्ट भेजी है नाम की, इस लिस्ट में एक नाम भी हो सकता है, दो तीन नाम भी हो सकते हैं। इन सभी नामों पर ये प्रेसिडेंट साहब मोहर लगा ही दें। फिर रिप्लाई में सरकार क्या करती है, प्रेसिडेंट साहब क्या करते हैं, इसी लिस्ट में एक दो नाम अपने भी जोड़ देंगे। मतलब ये जो दो नाम सरकार ने अपनी तरफ से ऐड कर दिए थे, अभी पूरी लिस्ट फिर से कॉलेजियम सिस्टम के पास जाएगी। अभी कॉलेजियम सिस्टम ये जो दो नाम यहाँ पे भेजे थे सरकार ने, इनको वेरीफाई करेगी। वेरीफाई इन द सेंस मतलब ये जो दो लोग हैं ये काबिल भी हैं सीट पे बैठने के लिए या फिर नहीं काबिल हैं। तो यहाँ पे आप लोग बताइए ये जो कॉलेजियम सिस्टम है इसकी क्या कोशिश रहेगी? इसकी ये कोशिश रहेगी ये जो सरकार ने दो नाम भेजे हैं अपनी तरफ से, इनको ना सेलेक्ट किया जाए, इनको रिकमेंड तो नहीं करेगा कॉलेजियम सिस्टम अगर इन प्रैक्टिकल देखें तो। क्योंकि एक तरह से क्या हो रहा है, ये जो दो आदमी सरकार ने भेजे हैं रिकमेंड करके नाम, यहाँ पर सरकार अपने लोगों की एंट्री कराना चाह रही है जुडिशरी में, तो कॉलेजियम सिस्टम भी इन दो नाम को रिकमेंड करने से बचेगी।
फिर जब कॉलेजियम सिस्टम द्वारा सरकार को ये लिस्ट भेजेगी जिन जिन के नाम रिकमेंड किए हैं, उसके बाद फिर प्रेसिडेंट साहब को मोहर लगानी पड़ेगी। क्लियर है? कॉलेजियम सिस्टम ने द्वारा जिन लोगों को भी रिकमेंड किया है, फिर प्रेसिडेंट साहब को उस पर मोहर लगानी पड़ेगी। क्लियर है? समझ आया? ये जो लिखा है मैंने वही लिखा है जो हम लोगों ने यहाँ पे समझा है। कॉलेजियम सिस्टम जो है वो जजों की नियुक्ति, जजों के नाम या फिर वकीलों के नाम पहले सिलेक्ट करती है। जितने भी लोगों को कॉलेजियम सिस्टम रिकमेंड करेगा उसके बाद उसको राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। और फिर इसी तरह सरकार भी कॉलेजियम के द्वारा भेजी गई लिस्ट में अपने नाम भी जोड़ देती है। ये सब हम लोगों ने सीखा भी। तो यहाँ पे जुडिशरी का काम भी देख रहे हैं आप और गवर्नमेंट का भी काम देख रहे हैं। यहाँ पे जुडिशरी ने क्या किया, यानी कॉलेजियम सिस्टम ने क्या किया, कॉलेजियम सिस्टम ने नाम सेलेक्ट करके सरकार को भेजा और सरकार का काम यहाँ पे क्या रहेगा, मोहर लगाना, है ना, दोनों का काम हो गया। लेकिन दिक्कत यहीं पे है, ये जो कॉलेजियम सिस्टम ने नाम को रिकमेंड किया है, क्वेश्चन मार्क इन्हीं पे लगता है। सरकार को ये लगता है कि ये जो कॉलेजियम सिस्टम ने नाम रिकमेंड करके भेजे हैं, इनमें तो हमारा एक भी आदमी नहीं है, और फिर यही लोग सरकार के कामों में आगे अड़ंगा लगाएंगे। इस तरह की ये दिक्कत महसूस करती है गवर्नमेंट, इसलिए ये क्लैश बना रहता है जुडिशरी वर्सेस एग्जीक्यूटिव का। इतना समझ में आया? यहाँ पे देखिए, कॉलेजियम किसी वकील या जज का नाम केंद्र सरकार के पास द्वारा भेजती है, तब केंद्र सरकार को उस नाम को स्वीकार करना ही पड़ता है। लेकिन कब तक स्वीकार करना है इसकी कोई समय सीमा नहीं है। यहाँ पे फिर से एग्जीक्यूटिव मजबूत हो गई है, कार्यपालिका मजबूत हो गई है, सरकार मजबूत हो गई है। तो आप यहाँ पे समझ पा रहे हैं कि अल्टीमेटली सुपरमेसी किसकी है, अपॉइंटमेंट में, ट्रांसफ़र में, प्रमोशन में सुपरमेसी किसकी है, अभी भी सरकार की दिख रही है आपको, है ना। आप प्रूव कर सकते हो ना इससे, इस पॉइंट से आप प्रूव कर सकते हो। अगर प्रश्न आएगा कॉलेजियम सिस्टम पे कि आलोचनात्मक विश्लेषण कीजिए, तो ये सब पॉइंट्स आपको डालने पड़ेंगे। और ये जो लिखा है केंद्र सरकार के पास अगर दोबारा भेजेगी कॉलेजियम सिस्टम, तब केंद्र सरकार को स्वीकार करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कुछ हद तक कॉलेजियम सिस्टम या फिर जुडिशरी मजबूत दिखाई दे रही है, है ना। लेकिन इसके बाद आप जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो फिर सरकार आपका गला पकड़ लेती है। आगे बढ़ें, चलिए इधर देखिए। अब यहाँ पे देखते हैं इसका विकास कैसे हुआ, इस प्रणाली का विकास कैसे हुआ। ये हम लोगों ने सीख लिया कि संसद के किसी अधिनियम के द्वारा इसकी उत्पत्ति नहीं हुई है या फिर संविधान के किसी प्रोविज़न के द्वारा इसकी स्थापना नहीं हुई है। कॉलेजियम सिस्टम का जन्म कैसे हुआ है? सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों के द्वारा हुआ है, सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के माध्यम से हुआ है। अब यही डिसीजन हम लोगों को पढ़ना है कि कब कब कौन कौन से डिसीजन हुए और क्या क्या बातें सामने निकल के आईं। तो देखो, पहला डिसीजन जो आया उसको बोलते हैं, पहले केस को बोलते हैं प्रथम न्यायाधीश मामला, यानी फर्स्ट जजेस केस। ये 1981 का है, आपको ईयर भी याद रखना है साथ में। 1981 में देखिए क्या स्थिति थी।
1981 में कॉलेजियम सिस्टम का नामो निशान नहीं था। हम लोग संविधान में पढ़ते हैं आर्टिकल 124 में कि जजों की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करेंगे, लेकिन सीजीआई की सीजीआई की सहमति से। तो ये जो सहमति है यही तो सर्वे सर्वा है सीजीआई के लिए कि जिसको ये रिकमेंड करेंगे उस पर मोहर लग जाएगी। लेकिन सहमति तो अभी भी चाहिए, लेकिन अब कॉलेजियम सिस्टम सहमति देता है। यहाँ पे तो पाँच लोग हैं ना, पहले एक लोग थे, अब यहाँ पे पाँच लोग हैं, तो ये बेटर डिसीजन दे पाएगी ना कॉलेजियम सिस्टम। लेकिन 1981 में क्या था, सीजीआई सर्वे सर्वा थे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया सर्वे सर्वा थे, इन्हीं की प्राइमेसी थी, सुपरमेसी थी। लेकिन ये बात बाकी जजों को ठीक नहीं लगी। तो यहाँ पे फर्स्ट जजेस केस जो था, इसमें जो निर्णय आया, यहाँ पे देखिए सीजीआई की प्राइमेसी जो है ठोस कारणों से, ठोस कारणों से रिफ्यूज किया जा सकता है। यानी आपने देखा फर्स्ट जजेस केस में सीजीआई की पावर कुछ हद तक कट कर दी गई, कम कर दी गई, दिख रहा ना साफ साफ। और जब यहाँ पे सीजीआई की पावर कम हो जाएगी तो फिर पावरफुल कौन हो जाएगा अपॉइंटमेंट में? प्रेसिडेंट हो जाएंगे। प्रेसिडेंट यानी सरकार। प्रेसिडेंट को मैं सरकार बार बार क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि आप लोग जानते हैं कि प्रेसिडेंट क्या है, कुछ भी नहीं है, नथिंग है। क्योंकि राष्ट्रपति साहब जो थे वो 1976 से पहले पहले थे, जो थे 1976 से पहले इनके पास बहुत पावर थी। लेकिन आपको पता है 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट और 44 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, ये दो एक्ट ऐसे थे जिसने राष्ट्रपति के पंख कतर दिए। अब राष्ट्रपति साहब को जो भी करना है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह पे करना है। ये साफ साफ लिखा है ना आर्टिकल 74 और आर्टिकल 75, इन दोनों को अच्छे से पढ़ा कीजिए। तो यहाँ पे भी 124 में भी राष्ट्रपति अगर किसी जज की नियुक्ति करते हैं तो राष्ट्रपति पहले किससे पूछेंगे? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से पूछेंगे। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ये वास्तविक सरकार है, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के मुखिया कौन? प्राइम मिनिस्टर साहब। यानी प्राइम मिनिस्टर साहब जो चाहेंगे वही होगा। ठीक है, तो अल्टीमेटली फर्स्ट जजेस केस में क्या हुआ, अगले 12 वर्षों के लिए यहाँ पे कार्यपालिका को प्रधान बना दिया गया, इसी की सुप्रीमेसी यहाँ पे स्थापित हो गई। और आप देखते हैं 1981 में फर्स्ट जजेस केस आया और 12 साल बाद 1981 फर्स्ट जजेस केस, इसमें 12 साल जोड़िए तो क्या आ जाता है 1993, यानी सेकंड जजेस केस जो आया वो 1993 में आया। अब यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे क्या इम्प्रूवमेंट हुआ होगा। अब देख रहे हैं कॉलेजियम सिस्टम का डेवलपमेंट हो रहा है धीरे धीरे। अभी आप लोग पाँच पढ़ते हैं, है ना, कॉलेजियम सिस्टम में, लेकिन 1993 में सेकंड जजेस केस के बाद कॉलेजियम सिस्टम उत्पत्ति हो गई, यहाँ पे उत्पत्ति हो गई, इंट्रोड्यूस किया गया। लेकिन मेंबर कितने थे? मेंबर तीन ही थे, यहाँ पे पाँच नहीं हुए अभी, पाँच अगले केस में होंगे। एक यहाँ पे सीजीआई रहेंगे और दो सीनियर मोस्ट जज रहेंगे। यानी अब जो डिसीजन रहेगा वो एक बॉडी का नहीं रहेगा, सीजीआई का नहीं रहेगा, अब ये जो डिसीजन रहेगा वो तीन लोगों का रहेगा। और तीन लोगों का जब डिसीजन रहता है तो उसे सिंगल बॉडी डिसीजन नहीं बोला जाता है, उसे इंस्टीट्यूशनल ओपिनियन या फिर इंस्टीट्यूशनल डिसीजन या फिर इंस्टीट्यूशनल कंसल्टेशन बोला जाता है। क्लियर है इतना? यानी सीजीआई का जो इंडिविजुअल ओपिनियन था वो अब ख़त्म कर दिया गया क्योंकि अब तीन लोग आ गए। तो अगर आपसे पूछा जाए कि कॉलेजियम सिस्टम की उत्पत्ति सबसे पहले कब हुई तो कौन सा केस लगाएंगे? सेकेंड जजेस केस लगाएंगे, द्वितीय न्यायाधीश मामला 1993। ठीक है, और जब इसके बाद आप 1998 में जाते हैं, यहाँ पे थर्ड जजेस केस हुआ, यहाँ पे जो डिसीजन आया, निर्णय आया, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कॉलेजियम सिस्टम को एक्सपेंड कर दिया गया। सेकंड जजेस केस में तीन लोग देखे थे आपने, तीन मेंबर देखे थे, अब तीन मेंबर से पाँच मेंबर कर दिए गए, जो आप अभी वर्तमान में देखते हैं, है ना। अभी अभी वर्तमान में क्या स्थिति है, कॉलेजियम सिस्टम में पाँच लोग हैं, जिसमें से एक सी जी आई है और बाकी चार सीनियर मोस्ट जजेस। लेकिन अब जो डी वाई चंद्रचूड़ साहब का कॉलेजियम आ रहा है उसमें फाइव प्लस वन मेंबर्स रहेंगे, ध्यान रखना है। ये और एक्सपेंड कर रहे हैं इसको, इसी के चलते इसी के चलते ये टॉपिक न्यूज में है। क्लियर है? यहाँ पे आलोचना देख लीजिए, आलोचना तो वही है जो सरकार के अंदर है, वही यहाँ पे भी है, जुडिशरी में भी है। वकील का लड़का जज बनता है, जज का लड़का जज बनता है, यानी नेपोटिज्म की बहुत ज़्यादा समस्या है, परिवारवाद की बहुत बड़ी समस्या है, और ये है और ये प्रेजेंट है भी, इसको नकारा नहीं जा सकता। तो एक तरह से कॉलेजियम सिस्टम भी गैर पारदर्शी संस्था हो गई है ना, नॉन ट्रांसपेरेंट इंस्टीट्यूशन हो गया। तो आपका ओपिनियन क्या रहेगा इसमें, कॉलेजियम सिस्टम होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए, या फिर इसमें क्या सुधार होना चाहिए, वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए, या फिर इसमें सरकार का हस्तक्षेप होना चाहिए। चलिए यहाँ पे देखिए, सरकार द्वारा किए गए प्रयास, सरकार ने एक बार और जुगाड़ करने की कोशिश की कि हमारी एंट्री हो जाए जुडिशरी में, हमारे लोग बैठे जाएँ, और कॉलेजियम सिस्टम को ख़त्म करने की इन्होंने ठान ली। इसको ख़त्म कैसे किया गया? नजाक की स्थापना करके 2014 में। नजाक यानी नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग। नजाक के आते ही सुप्रीम कोर्ट के जजों के सीने पर सांप लौटने लगे, क्योंकि यहाँ पे जो गवर्नमेंट का एक्शन था वो कॉलेजियम सिस्टम में इम्प्रूवमेंट को लेकर नहीं था, इसको सीधा उड़ा ही दिया, ख़त्म ही कर दिया और इसकी जगह नजाक को बिठा दिया। लेकिन हम लोग जानते हैं कि संविधान का सबसे बड़ा व्याख्याकर्ता कौन है? सुप्रीम कोर्ट है। संसद के द्वारा कोई भी कानून बने, कोई भी संस्था बने, उसका रिव्यू तो करेगी ना सुप्रीम कोर्ट। तो रिव्यू कर डाला और रिव्यू ऐसा किया कि फिर सुप्रीम कोर्ट ने नजाक को ही असंवैधानिक संस्था घोषित कर दिया। और अल्टीमेटली क्या हुआ, 2018 में कॉलेजियम सिस्टम की फिर से बहाली कर दी गई। तो वर्तमान में स्थिति क्या है, अभी collegium system work in force है, एक्टिव है, ऑपरेशन में है। ठीक है, तो ये था पूरा कॉलेजियम सिस्टम पे। बाकी यहाँ पे कुछ स्टैटिक फैक्ट देख लीजिए। आर्टिकल 124 में सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं इनकी अपॉइंटमेंट होती है प्रेसिडेंट के द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा यानी सरकार के द्वारा। अब आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आने लगी होंगी कि प्रेसिडेंट को बार बार सरकार क्यों बोला जा रहा, जबकि प्रेसिडेंट सरकार नहीं होता है। प्रेसिडेंट को सरकार इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि सरकार प्रेसिडेंट साहब का गला पकड़ी रहती है। प्रेसिडेंट साहब जो भी खाएंगे पहले सरकार को उनके गले से हाथ हटाना पड़ेगा, तब वो अंदर जाएगा, तब वो कुछ निगल पाएंगे। और आर्टिकल 217, आर्टिकल 124 और 217, इसमें हाई कोर्ट के जजेस जो हैं इनकी अपॉइंटमेंट होती है प्रेसिडेंट के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट के जज हों चाहे हाई कोर्ट के जज हों, अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट के द्वारा ही होती है। इसी तरह हाई कोर्ट का भी कॉलेजियम होता है। जैसे आपने सुप्रीम कोर्ट का पढ़ा, जो अभी तक पढ़ रहे थे वो सुप्रीम कोर्ट का पढ़ रहे थे। यहाँ पे भी फोर प्लस वन का सीन है। ये जो बना है ये चीफ जस्टिस रहेंगे हाई कोर्ट के, और ये चार लोग रहेंगे, ये सीनियर मोस्ट जज रहेंगे हाई कोर्ट के। क्योंकि हाई कोर्ट में भी तो सीनियर एडवोकेट हैं, अच्छे अच्छे वकील हैं, इनको भी तो एलिवेट कराना है, ये लोग भी तो जज बनते हैं। तो इनकी रिकमेंडेशन कौन देता है? हाई कोर्ट का कॉलेजियम देता है। लेकिन इनकी जो रिकमेंडेशन है वो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम में जाएगी, सीधा गवर्नमेंट के पास नहीं जाएगी। सुप्रीम कोर्ट जो नाम भेजा है हाई कोर्ट कॉलेजियम, पहले उसको वेरीफाई करेगा, पहले देखेगा कि आप सक्षम है कि नहीं है, तब सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम है वो अप्रूव करेगा। किसको अप्रूव करेगा? जो हाई कोर्ट के कॉलेजियम ने नाम भेजे हैं, रिकमेंड किए हैं, उसको अप्रूव करेगा सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम। फिर सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, ये अभी हम लोग बीस मिनट से पढ़ ही रहे थे, पंद्रह मिनट से पढ़ ही रहे थे, गवर्नमेंट को भेजेगा। ठीक है, तो ये सीन था पूरा। आशा करता हूँ समझ में आया होगा। हो जाएगा ना अब? चलिए मिलते हैं फिर अगले टॉपिक में। बहुत बहुत शुक्रिया।